आज के साउथ अमेरिका के पेरू, कोलंबिया और अर्जेंटिना में स्थित इनका सब्वेता दुनिया की सबसे प्राचीन और रहस्य स्वगीरी सब्वेताओं में से एक है तो नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम प्राचीन और इनका सब्वेता के बारे में 10 अन्वन फैक्ट जानेंगे तो चलिए वीडियो शुरू करते है इनका सब्वेता दुनिया की सबसे शुरुवाती सब्वेताओं में से एक है जिसका अस्तित्व 1438 BC से 1532 AD तक रहा इनका सब्वेता दक्षिन अमेरिका का सबसे बड़ा सामराज्य था इनका सब्वेता के संस्तापक का नाम है मनका गोपाल जिसे इनका लोग सुरेदेव का बेटा मानते थे प्राचीन इनका लोग सुरेदेव की बुचा करते थे उन्होंने चमकने वाले पत्तर से अपने शेहर कुषको में सुरेदेव का मंदीर बनाया था इनका लोग अपने भगवान सुरेदेवता को खुश करने के लिए मानव बली देते थे ये लोग जिन्दा इंसान का दिल निकाल कर उसे सुरेदेव को समर्पित करते थे प्राचीन इनका लोग अपने शत्रों के सिर के खुपड़ी को एक नशिला पदार्थ पिने के लिए कटोरे के रूप में इस्तमाल करते थे इनका लोग सुरेदेवता को प्रसन्द करने के लिए वर्जिन महिलाओ की बली भी दिया करते थे प्राचीन इनका सब्वेता ने रर्णीतियों के आधार पर अपने सामराज्य का विस्तार किया इनका लोग क्वेचुवा भाषा बोलते थे इनका सब्वेता के लोग अपने रादा के मृत शरीर को मम्मी बना कर रखते थे आर्केलोजिस्ट को खुदाय के दौरान ऐसे कई सारे मम्मीज भी मिले हैं जिसे हजारों सल पूराना माना जाता है ऐसा माना जाता है कि प्राचीन इनका सब्वेता के लोग अपने तंत्र मंत्रे के ज्ञान से समय यातरा करने का हुना रखते थे इनका सब्वेता के लोगों ने उस समय बहुत से बड़े बड़े पिरामिट्स का निर्मान करवाया था जिसका इस्तमाल ये पूजा सलों के रूप में करते थे इनका सपेता का मूल शहर माचु पुचु यहां के आर्खिलेक्चर का सर्वस्टे सुधारन है इस शहर को पहाड़ों को काट कर बनाया गया है जग्यानिकों के अनुशार उस समय ऐसी उन्नत तक्निक नहीं मौजूद थी जिससे पहाड़ों को काट कर शहर का निर्मान किया जा सके लेकिन प्रकुरूति की गोद में बसी सम्रिद्ध शहर माचु पिचु का निर्मान किसने किया ये आज भी एक रहस्य है ऐसा माना जाता है कि जब इनका समराज्ध की राजा से पूछा गया कि इन विशाल का परवत को काट कर इतने बड़े शहर का निर्मान किसने किया तो राजा का जवाब बेहदी चौगाने वाला था राजा का कहना था कि ये उन्होंने नहीं बनवाया वो इसके निर्मान के बारे में अधिक नहीं जानते बस इतना पता है कि आस्मान से कोई चमकती चीज आई थी जिसने ये बनाया और छोड़ कर चला गया और इसलिए कई लोगों का मानना है कि ये इनसानों ने नहीं बलकि एलिंजने बनाया और ये वेग्यानिकों के लिए आज भी एक वहेली बना हुआ है आपका इस बात पर क्या कहना है कि इतने बड़े बड़े पहाड़ों को काट कर शेहरों का निर्मान किसने किया होगा नीजे कमेंट में ज़रूर बताना अगर आप इतिहास से जुड़े ऐसे ही अमेजिंग फैक्स जाना चाते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो तो दोस्तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करने ना बाकि आने वारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले हैं